जय गायत्री माँ। दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में स्वागत करता हूं और आज आप लोगों की ज्ञान बढ़ाने के लिए और अच्छी जानकारी के साथ उपस्थित हुआ हूं। जो आप देख रहे हैं इसको संस्कृत में चिरबिल्व या चिलबिल के नाम से जानते हैं। संस्कृत में इसको और पुतिकरंज और प्रक्रिया के नाम से जानते हैं। हिंदी में चिलबिल, चिरमिल, पापरी, करंजी, बेगाना इन नाम से जानते हैं। छत्तीसगढ़ी में इसको देवधाँवरा कहते हैं। यह छत्तीसगढ़ के वनांचल क्षेत्र में खूब मिलता है, सबसे अधिक मात्रा में जंगली क्षेत्र में मिलता है। आपको जहाँ भी जंगल में जाओगे वहाँ आसानी के साथ आपको मिल जाएगा, लेकिन जंगली क्षेत्र में मिलेगा आपको। और यह पूरे भारतवर्ष में मिलता है, हिमालय क्षेत्र में मिलता है करके ऐसे आयुर्वेद के ग्रंथों में उल्लेख है। अब अपने को तो पता नहीं, हिमालय कभी गए नहीं तो, तो वहाँ मिल जाता है। या ये विशाल काय पेड़ होता है, आपको जो दे, दिखा रहा हूँ वह। और इसके जो <clears throat> जो पुष्प पुष्प आते पुष्प भी इसमें लगते हैं और जो फल लग रहे हैं पैसे जैसा गोल सिक्के के आकार में इसमें फल लगते हैं, जो पीले पीले हरा पीला रंग में दिखाई दे रहा है, गुच्छों में लगते हैं और चपटे बीज होते हैं इसमें और गुच्छों में होते हैं। और जनवरी फरवरी मार्च में ये इसमें फल से लद जाते हैं और फल से लद गया है, आप इसको देख रहे हैं। और इसमें अनेक प्रकार के रोग को शमन करने की क्षमता यह स्तंभन, तापजनक, शोथ, वातगुल्म, रेचक और कृमि आदि रोगों को नाश करता है। यह लगभग 25, 30, 40 मीटर तक की ऊंचाई तक के <coughs> हो जाता है। मैं कुछ इसका औषधि प्रयोग आप लोगों को बताऊंगा। इसमें तो बहुत सारे ऐसे रासायनिक गुण हैं, जैसे टैनिन है, बीसिस्टोस्टेरॉल है और हेड्रेजिनिन है आदि कई तत्व पाए जाते हैं। उससे हमको कोई लेना देना नहीं, रोगी को आरोग्य लाभ मिलना चाहिए, हम जानते हैं। दोस्तों आज मैं और बताता हूँ, सुनिए ध्यान से इसको। जैसे ते गुल्म रोग में, गुल्म रोग में आप क्या कीजिए, वे उदर वेदना है, जैसे गुल्म है गोल जैसा हो जाता है, उसमें इसके तेल में भुने हुए चिलबिल के अंकुर का सेवन करने से आपका पेट के जो भी गुल्म रोग है उसका शमन करता है। पेट संबंधित रोग में जैसे शंखनी, थुहा, निशोध, दंती और चिरबिल्व आदि के पत्र शाक का भोजन खाने से अंधमान जो पाचन क्रिया नहीं हो रहा हो, जो मल बंद गया हो, उसमें लाभ। इसके पत्ती कोमल कोमल निकलती है और इसके वृक्ष के छाल से एक दुर्गंध निकलता है, ये भी आप लोगों को बताता हूँ। और इसकी कुछ और प्रयोग बताएं, जैसे उल्टी हो रहा हो किसी को तो इस उल्टी में देवधावरा का पत्ता का स्वरस मिश्री मिला करके पीने से आपका जो उल्टी हो गया हो उल्टी को भी यह ठीक करता है। अगर मल बंद गया हो, नहीं निकल रहा हो तो इसका क्या कीजिए, इसका कांड का छाल लीजिए, देवधावरा का छाल लेकर के काढ़ा बना करके उसको पीने मात्र से जो दस्त नहीं हो रहा, टट्टी बंद गया हो तो वह देवधावरा इसको ठीक करता है। और ऐसे इनके प्रयोग बताते हैं आयुर्वेद के अनुसार है। हमारे इधर तो इसका खूब प्रयोग होता है, आयुर्वेद में भी प्रयोग होता है, तंत्र में भी प्रयोग होता है।
तो इसके जैसे इसका चित्रक चित्रक का जड़ लीजिएगा और देव धावरा लीजिए और सौंठ ले करके दो ग्राम की मात्रा में खाने मात्र से बवासीर का भी निवारण करता है। इसी तरह से ये चिरबिल चित्र चित्रक लेना है, सेंधा नमक, सौंठ और कुटज के बीज और अरलू को पीस करके चार ग्राम की मात्रा में दही के, दही या मट्ठा के साथ खाने से कैसा भी आपका खूनी बवासीर हो, उस खूनी बवासीर को यह चिलबिल पूर्ण रूप से आराम पहुंचा करके रोगी भाई बहन को आरोग्य लाभ देता है। इसका प्रयोग कीजिए, हमारे इधर इसका प्रयोग होता है। और जैसे प्रमेह रोग हो गया हो, हमारे भाइयों को प्रमेह रोग से ज़्यादा आजकल शिकायत हैं, पीड़ित हैं, तब आप इसका छाल का चूर्ण लीजिए सौ ग्राम और चूर्ण में दस ग्राम हरी हरड़, बहेड़ा और आंवला या तो त्रिफला और डब्बा चूर्ण बने बनाए वाला मेडिकल में मिल जाएगा, उसको मिला करके उसमें जामुन की बीज का चूर्ण मिला करके दो ग्राम की मात्रा में दिन में सुबह शाम इसको खाने से आपके प्रमेह रोग, आपको जो दस्त नहीं होता, आँखों की कमजोरी है और शरीर में रक्त की शुद्धि ये करता है और प्रमेह रोग को भी निवारण करता है। और हमारे भाइयों को अंडकोश जैसे रोग हो गए हो, अंडकोश का बढ़ जाना, तो जब अंडकोश बढ़ जाए तो इसके बीज जो देख रहे हैं आप, उस बीज को पीस करके अंडकोश में लगाने से अंड का फूला हुआ वह तुरंत उतार देता है या देवधावरा। तो इसका प्रयोग करके आप लाभ ले सकते हो। और जैसे हमारे माता बड़े बुजुर्ग को कभी कभी जो संधिवात होती है, गठियावात होती है, इसके पत्तों को पीस करके जोड़ जोड़ों पर लेपन करने से जोड़ों को जो दर्द है उसमें भी लाभ होता है। और इसका छाल का रस का लेपन करने मात्र से भी सूजन, दर्द, जोड़ों के गठियावात, इसमें भी यह लाभ होता है। और जैसे हाथी पांव रोग में, हाथी पांव रोग में इसका पत्ता का रस दस मिली निकाल करके सरसों के तेल में मिला करके पीने से हाथी पांव जैसे रोगों में अत्यंत लाभकारी होती है। आप इसको पहचान लीजिए अच्छी तरह से, आपको मैं दिखा रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ। और इसकी और मैं प्रयोग बताता हूँ, जैसे किसी किसी भाई बहन को शिवत्र रोग हो जाता है, यानी सफ़ेद दाग, सफ़ेद दाग से पीड़ित कई भाई बहन होते हैं, उसको सूर्य नमस्कार करना चाहिए, सूर्य को अर्घ देना चाहिए और नंगे बदन सूर्य के सामने खड़े होना चाहिए। आप लड़की हो तो पेंटी आंटी या पेंटी हो या ब्रा पहन लेना चाहिए, और लड़के हो तो आप चड्डी से भी काम चला सकते हो। तो आप इसके सभी वस्तु समान भाग लेना है आपको, चिलबिल लेना है, अर्क थु अर्क लेना है, अर्क माने जो आँख होता है वो थुहर लेना है, और अरंगधंग ये मन मतलब ये होता है अमलतास और चमेली के पत्तों, इनका सभी पत्ता ले लेना है आपको। और गौ माता के मूत्र में, शुद्ध गौ माता का मूत्र होना चाहिए, बैल का नहीं होना चाहिए, जो जंगल में चरने जाती है उसका मूत्र ले ले लेते हो तो और अच्छी बात है। पीस करके सफ़ेद दाग में लगाने से दांत, खाज, खुजली और ना भरने वाले जो घाव होते हैं, बवासीर भी लगाओगे तो उसमें भी काम करेगा, नासुर जैसे रोग है उसमें भी यह काम करता है। और जैसे किसी को चेचक रोग हो गया है, चेचक यानी शीतला माता का प्रकोप, शीतला माता का प्रकोप होता है बड़ा दुर्घट होता है, तो इसमें इसका पत्ता का रस निकाल करके आंवला आंवला का रस मिश्री व मधु मिला करके पीने से सूजन और कफ पैती और जो शीतला का प्रकोप है उसको निवारण करके जलन आदि को भी दूर करता है। और इसका तेल निकलता है, इसका बीज का आप तेल निकाल लीजिए, karanj का तेल निकलता है उसी तरह से। अब इसको घाव पर लगाने से घाव का शीघ्र भर जाता है। इसी तरह से दाद में इसका बीज तथा इसका लकड़ी को पीस करके लगाने से घिस करके दांत खाज खुजली को भी ठीक करता है। और शरीर में पसीना आदि के कारण कई प्रकार के हमारे शरीर में दुर्गंध होता है, कीटाणु हो जाता है, इन्फेक्शन फैलता है, तो इसमें आप इमली और चिरबिल इन दोनों के बीज को पीस करके शरीर पर लेपन करने से आपके शरीर में जो दुर्गंध आता है उस दुर्गंध को यह निवारण करता है। इसी तरह से इसके किसी भी प्रकार का दाद हो तो इस पत्तों का रस दाद पे लगाने से भी दाद का शमन होता है और हमारे रोगी भाइयों को पूर्ण रूप से आरोग्य लाभ दे करके आराम पहुंचाता है। ऐसे तो जिस किसी के शरीर में घाव हो जाता है, चाहे पशु हो, बैल हो, इंसान हो, मैंने एक आदमी का चिकित्सा किया था, बड़े बड़े कीड़े पड़ गए थे उसके शरीर में, सात आठ जगह छेद कर लिए थे मुंडी को हड्डी सहित तोड़ करके, तो उसमें भी मैंने दवाई लगाया था तो उसको ठीक हो गया एक एक दिन में। तो आप क्या कीजिएगा, चिरबिल के पत्तों को पीसकर उसमें चार गुना तिल का तेल या karanj का तेल मिला करके उबाल कर छान ले। इस तेल को आप जहाँ पर कीड़ा हो गया हो, जिस जगह पर घाव के अंदर शरीर, चाहे इंसान हो या पशु बैल हो, तो उसमें लगाने से वो कीड़ा मर जाता है और घाव तुरंत जल्दी भरता है। रक्त पित्ती में लाल लाल चटके होना, शरीर में लाल लाल अगर चटके हो जाए तो बड़ी मुश्किल होती है। तो लाल लाल चटके में आप क्या कीजिएगा, जिसको रक्तपित्ती उछलना बोलते हैं, इसके बीज की गिरी निकाल करके एक ग्राम चूर्ण को शहद के साथ खाने से रक्तपित्ती में अत्यंत लाभ होती है। और इसके पत्ता का सुरस को तिल के तेल में पका करके छान करके ठंडा करने पर साजन होती है, जिसको बेमची बीमारी बोलते हैं, उसमें लगाने से यह अत्यंत लाभकारी है। चरक संहिता में भी इसका वर्णन आता है, लेकिन मैं आज आपको अपने वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूँ मेरे भाई बहन, और जो जो कुछ दिखाता हूँ सही दिखाता हूँ। अगर आप मुझसे ये एकदम YouTube से ज़्यादा गुप्त ज्ञान के बारे में जानना चाहते हो जड़ी बूटी के संबंधी, तो आप खबरी ऐप्स डाउनलोड करना और स्त्री पुरुष गुप्त रोग चिकित्सा नाम की मेरी चैनल है, उसमें जा कर के आप ऑडियो सुन करके आप दुर्लभ ज्ञान प्राप्त कर सकते हो।
और जैसे वो और किसी को कुछ और बीमारी जैसे हो जाता है, जैसे पेट में कीड़ा हो जाना, तो इसके पत्तों का रस में शहद मिलाकर सेवन करने से पेट के जो कीड़े होते हैं उसका भी निवारण होता है। और इसके चूर्ण को वायविडंग के चूर्ण में मिला करके खाने से आंतों में जो कीड़े हो गए हैं उस अतड़ी अतड़ी का कीड़ा को भी यह ठीक करके हमारे रोगी भाई बहन को भी लाभ देता है। और इसकी छाल और उडुम्बर की छाल को पीसकर सेवन करने से जो अपराह होता है, आंवल होती है हमारी माता बहनों का जो गर्भ में रहती है वो नहीं निकल रहा है, तो उसमें भी पीने से भी अत्यंत लाभ होता।